आज की वीडियो शुरू करने से पहले आपको एक गाना सुनाते हैं। पहले आप गाना सुनिए, फिर आगे की बातचीत करते हैं। तो गाना किसी छोटे मोटे कलाकार का है। हालांकि ऐसे गायकों को कलाकार कहना कहीं से भी मुझे उचित नहीं लगता, क्योंकि इनके पास अश्लील गाना गाने की गजब की कला है, तो इनके गले के सम्मान में और अजब गजब कला की वजह से इनको कलाकार कहना तो बनता है। खैर, गाने की बात करते हैं और वापस गाने पर आते हैं। तो गाना है सैया के बेलना छोट बा, देवरा के बड़ी मोट बा, नीचे तकिया के कैले सपोर्ट बा, सैया के बेलना छोट बा, देवरा के बड़ी मोट बा। जानती हूँ गाने का लाइन बहुत ज्यादा अश्लील है और आपको सुनने में भी उतना ही अश्लील लग रहा होगा जितना मुझे बताने में लगता है, लेकिन मैं तब भी बताऊंगी। इसलिए बताऊंगी क्योंकि आज से करीब एक साल पहले एक खबर आई थी जिसमें बताया गया था कि मधुबनी जिले का एक गायक कोई अश्लील गाना गाता है, उसके बाद उस गायक को उसके गांव से बस इसलिए बाहर निकाल दिया जाता है क्योंकि उसके गानों में अश्लीलता होती है। गायक को पकड़कर उसका बाल मुड़वा दिया जाता है और उसको चप्पल और जूतों की माला पहनाया जाता है। उस गायक को कहा जाता है कि तुमको इस गांव में रहने का कोई अधिकार नहीं है क्योंकि तुमने एक अश्लील गाना गाया है और तुमको अब इस गांव में रहने का कोई हक नहीं है। गायक के गांव वालों का कहना था कि यह गायक यदि गांव में रहेगा तो हमारे घर की बहन बेटियां घर से बाहर कैसे निकलेंगी। हालांकि मुझे लगता है कि यह गांव वालों का अच्छा डिसीजन था, ऐसे गायकों के साथ ऐसा ही होना चाहिए। लेकिन सवाल यह है कि ऐसी हरकतें या ऐसी सजा सिर्फ किसी एक गायक को ही क्यों मिलनी चाहिए? मिले तो फिर उन सभी गायकों को मिले जो अपने गानों के माध्यम से समाज में अश्लीलता परोस रहे हैं। फिर ऐसे ऐसे गायकों के जाने कितने अश्लील गाने भरे पड़े हैं जिनको सुनने के बाद आप शर्म से अपने घर की बहन बेटियों से नजर नहीं मिला पाएंगे। आपके कान से खून निकल जाएगा, आपको Bhojpuri इंडस्ट्री और Bhojpuri समाज से नफरत होने लगेगा। आपको बताने में शर्म आएगी कि आप उसी बिहार और Bhojpuri समाज की मिट्टी से संबंध रखते हैं जिस Bhojpuri समाज में भिखारी ठाकुर जैसे गायक हुआ करते थे, जिस Bhojpuri समाज में भरत शर्मा जैसे सिंगर हुआ करते थे, जिस Bhojpuri समाज ने शारदा सिन्हा जैसी बेटी दिया है, जिस Bhojpuri समाज का नाम मालिनी अवस्थी जैसी गायिका ने ऊंचा किया है। लेकिन बढ़ती तकनीक और सोशल मीडिया के जमाने में फेमस होने की जल्दबाजी आपको अपनी ही मिट्टी से नफरत करा देगा, ये किसी ने नहीं सोचा होगा। यदि ये सब चलता रहा तो एक समय आएगा जब आपको अपनी पहचान बताने में भी शर्म आएगी। आपको बताने में शर्म आएगी कि हाँ, हम उसी Bhojpuri समाज से संबंध रखते हैं जिस Bhojpuri समाज में एक तरफ किसी मेल सिंगर के अश्लील गाना गाने पर उसको गांव से बाहर निकाल दिया जाता है, तो वहीं दूसरी तरफ उसी Bhojpuri समाज की कोई लेडी सिंगर गाती है कि आप ढोड़िए प्रधान राजा पीटर रजऊ। आगे की वीडियो में हम इन्हीं सारी बातों पर चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ है कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। अब बात करते हैं उसी Bhojpuri इंडस्ट्री और Bhojpuri समाज की जिस समाज में नेहा राज जैसी सिंगर गाती है कि हमार दूधू गोबा दूध के फैक्ट्री आ के ओ में करी नौकरी। तो मेरा सवाल इसी Bhojpuri समाज के लोगों से है कि आप लोगों ने नेहा राज के ऐसे गानों को क्यों सुना?
मेरा सवाल नेहा राज के गांव के बुजुर्गों से है, जो नेहा राज को अपनी नाती या पोती मानते होंगे, उनको नेहा का यह गाना उनके गांव में जब बजता होगा और उनके सामने से नेहा जब गुजरती होंगी तो उन पर क्या गुजरता होगा। मानते हैं कि खेसारी लाल यादव, पवन सिंह, रितेश पांडे, राकेश मिश्रा, समर सिंह, प्रमोद प्रेमी, टुनटुन यादव जैसे सो कॉल्ड बड़े स्टार पर एक्शन लेना आसान नहीं है, जिससे Bhojpuri इंडस्ट्री में अश्लीलता फैलाने में कोई कसर नहीं छोड़ा है। लेकिन छोटे कलाकार जो इस तरीके का गाना गाते हैं, कम से कम उनके गांव वालों को अपने गांव में पंचायत बैठाकर इस बात पर डिस्कशन तो जरूर करना चाहिए था। नेहा के गांव वालों को भी जरूर पूछना चाहिए था कि क्या नेहा राज को इस तरीके का गाना गाना चाहिए था। मेरा सवाल Bhojpuri समाज के लोगों से है कि नेहा राज के ऐसे गानों का बहिष्कार क्यों नहीं किया गया? नेहा राज को भी मधुबनी के गायक की तरह गांव से बाहर क्यों नहीं निकाला गया? क्यों नहीं कोई एक्शन लेता है जब खुशी कक्कर जैसी सिंगर स्टूडियो में पंद्रह बीस मर्दों के साथ बैठकर हंस हंस कर गाती है कि जरे जई बे ते इतना गरम हई, अरे बम हई रे नहीं कम हई रे, यादव जी के हम आइटम हई रे। तब यादव समाज ऐसे गानों के विरोध में खड़ा क्यों नहीं होता है जब एक लड़की खुद ही खुद को यादव की आइटम और माल बताती है? क्यों सबको मजा आता है ऐसे गाने सुनकर जिसमें लड़की गाती है कि एक एक ढोड़ी चटवैया हजार बा? Tanya Jha को जब कोई उनके अश्लील गाने के लिए बोलता है या गाली देता है, तब Tanya Jha का नारीवाद जग जाता है और लाइव आकर सबको माँ बहन की गंदी गंदी गाली देती है। लेकिन तब Tanya Jha का नारीवाद कहाँ चला जाता है जब Tanya Jha गाती हैं कि गुड़ लेला गुड़ लेला गुड़ लेला, आवा न मजा भरपूर लेला। तब Tanya Jha अपने नारीवाद का झंडा लेकर कहाँ चली जाती हैं जब Tanya Jha अपने गाने में गाती हैं कि ना ही बर्दाश्त होता ना ही सहाता, धीरे धीरे डाला राजा बहुते दुखाता। क्यों नहीं Tanya Jha को भी पकड़कर उनका बाल मुड़वा दिया जाता है? ये सब करने के बजाय लोग ऐसे सिंगर्स के पास एक दिन में दस बीस बार जाकर इंटरव्यू करते हैं और पूछते हैं कि आपने क्या सोचकर ऐसा गाना गाया। और विजय बर्बादी, टुनटुन यादव, Antra Singh Priyanka, मसूरिया मेल, बुलेट राजा जैसे गायक अपने गानों को यह कहकर जस्टिफाई करते हैं कि मेरे गाने में अश्लीलता नहीं है, बल्कि आपकी सोच ही अश्लील है। आप जो चश्मा पहनकर देखिएगा आपको चीजें वैसी ही दिखेंगी। खैर, मुझे तो लगता है कि जितने भी यह उभरते छोटे कलाकार हैं जो अपने करियर की शुरुआत ही अश्लील गानों से करते हैं और अश्लील गाने गाकर कुछ ही दिनों में बीस पच्चीस लाख की गाड़ी खरीदकर खुद को सुपरस्टार समझने लगते हैं, उन सबके साथ भी वही होना चाहिए जो मधुबनी जिले के उस गायक के साथ हुआ था। खैर, आज की इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और मिलते हैं ऐसे ही किसी नए वीडियो के साथ। तब तक मुझे इजाजत दीजिए, धन्यवाद।